Good morning everyone, आज हम गरने वाले हैं 9th of January 2024 के The Hindu Newspaper का Analysis चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहला आर्टिकल बात कर रहा है, यहाँ पर Supreme Court के दुआरा 11 जो लाइफ कन्विक्स थे गुनेगार थे, क्या गुना था इनके उपर, इनके उपर आरोप लगाया था, यह उस चीज़ में प्रूब भी हो गए थे, तो यह जो है विक्टिम जो है बिलकिश बानो उनका लोगों ने मिलकर रेप किया, उसके बाद ऐसा माना चाहता है कि उस समय पर बिलकिश बानो प् अन्विक्ट किया गया, लाइफ इन्फरिजर्मेंट दी गी, लेकिन कुछ ही टाइम पहले, जस्ते दो तीन महीने पहले, यहां पर गुजरात हाई कोट ने इनकी सजा को कम करके इनको छोड़ने की बात की, अब यह बात अच्छी नहीं लगी, बिलकिश बानो कर वो सुप इन्डियन एक्सप्रेस न्यूस पेपर के अंदर बहुत अच्छे से एक्स्प्लेंट किया है, और उसका एनलिसिस में अल्रेडी कर चुकी हूँ, तो अगर किसी को वहां से जाकर समझना है पूरा केस क्या था तो आप पहले की 10 से 12 मिनट की जो वीडियो है सिरफ उसको दे लिए जाए और जो अलग-अलग आर्टिकल्स है वो हमारे चुटे ना, ऐस दा हिंदू जो है वो बहुत अच्छा न्यूस पेपर है साइंस इंड टिकनोलोजी प्लस यहां पर आपका एन्वार्मेंट के प्रस्पेक्टिव से, और अगर इंडियन एक्सप्रेस की बात करे यहां पर रिटन होगा, मैंड मैप आपको आगे दिखेंगे, इनका अगर PDF चाहिए है तो वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में आपको टेलिग्राम लिंक यहां पर मिलेगा, उसको जोइन कर लीजिए, ग्रूप के अंदर आपको डेली का यहां पर PDF प्रोवाइड किया जात यह नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ जो की बात करा है, इंडिया मालदीफ्स डिसकस पैट, इसराइल स्टेप्स इंटू कॉंट्रोवर्सी, हम सब लोग इस बात से अवगत हैं कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर है, उनके कुछ फोटो यहां पर बहुत जादा वाइरल हो रहे आते हैं, तो इधर हम देख पाते हैं, अंडिमान निकोबर को, नीचे हाँ पर श्रीलंका है, और इधर आप देख पाएंगे लक्षद्वीब को, तो यह जो लक्षद्वीब है, मालदीफ्स की तरफ से, मालदीफ के साथ जब कॉंट्रोवर्सी होती है, मालदीफ्स के लेकिए, हमें आपके साथ हमारे कुछ मेरी टाइम अगरीमेंट थे, लेकिन आब हम उनको यहां पर आगे चालू नहीं रखना चाते हैं, ठीक है भई, मत रखो, डिफेंस मिनिस्टर हमारे राजनाथ सिंग, उनकी जो प्रेजिडेंट की शपत हो रही थी, तब वो वहां पर जाते हैं, और उसके बाद उनके जो भी ट्रोप्स हमारे थे, वो वहां से उनको वापिस ले आते हैं, क्योंकि हमें ऐसा बोला गया था, अब इंडिया का टूरीजम बहुत जादा जाता है, मालदीप्स में बहुत जाता है, जो यहां पर मालदीप्स की अंदर जाते है और उसी को यहां पर लक्षद वीप में कनवर्ट करने के लिए थोड़ा सा एक तरीके का हम बोल सकते हैं, कि एक स्टैप उठाया गया, गवर्मेंट के द्वारा गये, अब यह चीज़ पसंद नहीं आती है, मालदीप्स को, क्योंकि यहां पर लक्षद वीप की ब्यूटी को दिखाया जा रहा है, और उसमें यहां पर कुछ डेरोगेटरी कमेंट कर दिये जाते हैं, अब मालदीप्स की मिनिस्टर्स हैं, जो तीन देप्यूटी मिनिस्टर्स हैं, लेकिन मालदीप्स के बाद उस पर एक अच्छा पॉइंट लिया जाता है, कि वह उन तीनों पाहिब इनका नाम है, इबराहिम साहिब आप इनको फोटो में भी देख पा रहे हैं, यह आ जाते हैं इंडिया के अंदर, और यह मिलते हैं हमारे जो एक्सटर्नल अफेर मिनिस्टर्स हैं उनके साथ, तो हमारे जो एक्सटर्नल अफेर मिनिस्टर्स हैं, उनके जो कि इस्ट्री की तरफ से कोई भी हांपर कुछ रिलीज नहीं किया गया है अभी तक रहें यह सब स्टेप लिए गए थे अब इसमें पॉइंट आता है कि इस्राइल कंस्ट कर रहा हैки गूंटर कि नि później नजर आ क्यों बंढ़ रही है क्योंकि हमने देखा पहले कहां हमारे मालदिवस के साथ इतने अच्छे संबंध होते थे क्यों जहीं हमें इतने अच्छे संबंध क्योंकि इंटरनल सिक्योरिटी को हमें अपनी को बना कर रखना है मालदिवस इंडिया के बहुत करीब है और अगर मालदीव्स में इंडिया की तरफ से यहां पर चाइना आकर बैट जाता है चाइना के टूप अगर वो वहां पर बैट जाते तो उनके लिए इंडिया के ओपर अटेक करना बहुत इजी हो गया एक तो क्योंकि काफी नजदीक आ गए है वो डाउन से साउथ की तरफ प्राइम मिनिस्टर और इंडिया के प्रती तो उसका रिस्पोंस में उनको उनकी ब्यूटी में कमेंट वगएरा के उपर जो भी करना था उनको हटा दिया गया तो यह पॉइंट है दूसरा हम देखेंगे मालदुस एन्वी को यहां पर सम्मण कर लिया गया वह यहां पर आक पार्टिस्पेशन क्यों हो रहा है हमने ऐसा सोचा भी नहीं था कि वह पार्टिस्पेट करेंगे लेकिन फिर भी वह सामने आ गए हैं तो इसराइल की जो एंबेसी है वह कहीं पर सिचुएशन के अंदर जंप कर लेती है और उन्होंने इसराइल की तरफ से यहां पर फोट जब जाते हैं तो टूरिजम करते हैं इससे अपीर होता है कि कहीं एक तरीके से जो मालवियन डेप्यूटी मिनिस्टर है जो की यूथ अफेर के लिए उनके रिमार्क पे भी वो रिस्पॉंस करते हैं वो लिखते हैं कि नहीं आप ठीक लिक रहें गलत लिक रहें यह सारी तो यह एक थोड़ा सा यहां पर कही ना कहीं जो इस्राइल और इंडिया की टाइज है, उनको दिखाना चाह रहे हैं, मर्यम साहून्या जो की एमबेसेडर है यहां पर इस्राइल के तरफ से frequency के अंडर है फिर हम देखते हैं कि क्या क्या धर अंगर हो रहा है, यह इतनी से क्योंकि ऐसा लग रहा है कि जो रिसेंट डेवलोपमेंट चल रहे हैं मालदीव के साथ वह कहीं न कहीं पर इंफ्लुएंस होगा और टूरिजम इंडस्ट्री जो है वह भी मालदीव की यहां पर इंडिया की तरफ से इंपेक्ट देखने को पर है और इंडिया में क्या मिल आत की जो डूटी होते है पाइलेट के लिए उनको रिवाइस किया है उनको जादा रेस्ट दिया है फ्यूवर नाइट ट्वाइट क्या बात हो रहे है कल ही हमने दाहिंदू के अंदर एक आर्टिकल आया था जिसको यहां पर पढ़ा और वो आर्टिकल बता रहा था जेल क क्या है जपान एरलाइन लिमिटेड अब यह जपान की जो एरलाइन है इसकी एक एरबस थी जिसका एक दुरगटना होती है और उसके अंदर इसमें साड़े तीन सो से जादा पैसेंजर थे जिन में से पांच यहां पर जादा इंजर्ड हो जाते हैं और जो है वो सेफली उनक सेक्टर के जो सेफटी मेजर है उसके उपर तो यह सवाल भी यहां पर आए है अब उसी के बाद में डीजी सीए जो की कौन होता है डीजी सीए होता है आपका डारेक्टर जनरल ऑफ सिविल एवियेशन उन्होंने जो डूटी के नॉम से उनको रिवाइस कर दिया है दो तर से पहला एक तो दिखे जो नाइट का टाइम था यानि कि नाइट डूटी की जो डेफिनेशन थी उसको बढ़ा दिया गया उसको बढ़ा कर बोला है कि वो रात को 12 बजे से मिड़ नाइट से लेके सुबह की 5 बजे तक की नाइट डूटी मानी जाएंगी दूसरा यहां प मिलना चाहिए और उनके जो घंटे होंगे फ्लाइट के वो छे घंटे से जादा यहां पर एक साथ में नहीं होने चाहिए क्योंकि इससे क्या होती चैनल एबिलीटी है वो इससे थोड़ी सी खराब हो जाती है अगर उनको प्रोपर रेस्ट ना मिले तो यह सारी चीज़े क कि इस्टेंडर को बढ़ाने के लिए इस गूड मुमेंट और गूड स्टेप लिया गया है यह तो हमारा रिविजिन हो गया तो इसको इंकलूर कर लिया नेक्स्ट हम चलते हैं जो कि बात कर रहा है करनाट का हाइकोट बैंस माइनिंग एक्टिविटी नियर के आर एस रिजर्वोयर देखें अभी यह एक ऐसी न्यूज है एन्वायमेंट से जो कि जी एस पेपर थ्री में हमारे काम आती है राइट एन्वायमेंट के पोजिशन में प्रिलिम्स में हमारे बहुत इंपोर्टन है लेकिन यह क्या बारी है देखें लोटक लेक का अभी सिक्किम में दो महिने पहले ही यहां पर हमें देखा था गलॉफ हो गया था यहां कि ग्लेशियर लेक आउट ब्रस्ट यहां पर देखा गया था फ्लरड देखी गई थी एक और उसी में हमने देखा कि जो यहां पर लोटक लेक है और उसी पे जो एक बांद बना हुआ है यहां पर यान की डेम की सेफटी यहां पर इंपोर्टेंट हो जाती है डेम सेफटी के लिए आपर कौन से एक्ट कौन से रूल्स को यहां पर बनाया गया है तो हमें पता है कि जो डेम सेफटी है उसके लिए डेम सेफटी एक्ट 2021 को यहां पर बोला गया है उसकी अफधारना दी गई है कि देखे द्रेम की जो सेफटी है उसके लिए करना पड़ेगा और जितने भी माइनिंग की एक्टिविटीज थी जो जिनको भी यहां पर पास किया गया था 20 किलो मीटर के अंदर अंदर जो यह डैम आपको दिखाई दे रहा इस एरिया के 20 किलो मेटर के अंदर उन सभी को रोक दिया गया बैन कर दिया गया यह खबर थी यहां पर नेक्स्ट हम चलते हैं जो की है कॉप दर डिस इलूजन मेंट विद ट्रडिशनल रूल ओफ लॉव देखे इंपोर्टेंट अर्टिकल हो जाता है जीएस पेपर टू के लिए यहां पर जीएस पेपर टू में हमारे क्य क्या बाते होती है चो आपका सोचल जस्टिस है उसके लिए इंपोर्टेंट हो जाता है क्या इस पेफेश ंरोफ पुछे जा चुक यहां पर पूछआ चुकी हैं जैसे की दोहजार चोदा कए एक सवाल था जो कि पूछता है rule of law in the entities of rule of man तो ये एक सवाल यहाँ पर था फिर 2018 में फिर से यहाँ पर सवाल पूछा जाता है इंदिया की constitution क्योंकि हमें पता है कि हमारा जो कानून वो rule of law है अब ये 2018 में जो सवाल पूछा गया था वो पूछा गया था what do you understand by the principle of rule of law अब अगर हम इस article की बात करते हैं तो article लिखा गया है बीबी पांडे द्वारा जो कि डेली उनिवस्टी में पहले एक आपके प्रोफेसर रह चुकी है और ये अगर rule of law को समझना है मैं article को तो बहुत अच्छे से समझा दूगी हैंगे ठीक है जी उसके बाद यहां पर इसको review अगर होता है सुप्रीम कोर्ट के द्वारे किसी कोर्ट के द्वारा तो वो इस बुन्याद पर इस कानून को गलत साबित कर सकते हैं कि ये कानून जो है ये ठीक तरीके से बना तो हुआ है यानि जो procedure बताया गया था उससे ये बना है बिल्कुल ठीक बात है लेकिन यहां पर ये ठीक नहीं है समाज के लेकिन ही कानों की वज़े से तो ये interpretation की जो पावर होती है सुप्रीम कोर्ट के बास सविधान को interpretate करने की वही पावर इसका due process का example USA के अंदर देखने को मिल जाता है फिर हम देखते हैं कि इंडिया में क्या है देखिए इंडिया के अंदर starting में हमने जब लिया था तो हमने लिया था यहां पर rule of law ठीक है और rule of law का क्या है rule of law को हम यहां पर दुवारा procedure established by law भी बोल सकते हैं तो जब यह हम बोलते हैं तो यह होता है कि अगर आपने कानून के हिसाब से जो procedure था for example हमारा किसी act को किसी जो bill होता है act नहीं या पर क्या हैगा किसी bill को act में convert करने का क्या-क्या हमारे procedure लिखा गया सवीधान में तो हमारा लिखा गया कि पहले किसी house में उसको introduce किया जाएगा for example हम मानते कि लोग सभा में उसका introduction होता है अब उसको भेजा जाएगा majority के हिसाब से money bill है तो special majority यहां पर होगी कोई उसको मना नहीं कर सकता ordinary bill है constitutional amendment bill है तो यह अलग-अलग bill होते है आर्टिकल 110 के according आपका money bill आ जाता है फिर आर्टिकल 68 के according आपका constitution amendment आ जाता है और फिर amendment bill यहां पर होता है तो पहले जो लोग सभा में introduce किया गया for example ordinary bill है वो जाएगा राजे सभा में राजे सभा भी अगर उसको पास कर देते है मान लीजे कहते कि नहीं इसमें कुछ गलतियां है सुप्रीम कोट के पास case चला जाता है सुप्रीम कोट क्या करेगा सुप्रीम कोट देखेगा सिर्फ इतना कि लोग सभा ने पास किया है जी राजे सभा ने पास किया है जी प्रेजिडेंट ने पास किया है जी अब यह तीनों चीज होके सुप्रीम कोर्ट बोलेगा हाँ यह तो ठीक है चाहें वो कितना ही उनको लगे कि सामाज में अभी कुछ भी कोशन माग यहां पर उट सकता है उनकी पावर यहां पर कम नहीं हो रही है लेकिन अगर यहीं केस यहां पर होता है सुप्रीम कोर्ट में यू अ में डिवल प्रोसस फ्लो में तो वहां पर क्या होगा राजे जवाए उनका चलिए कोमेन्स और एक्जांप्ल देते हैं इंडिया में क्या है ये आपके लिए सवाल है कि इंडिया के अंदर हम क्या अपनाते हैं तो हम दोनों का एक synergy यहां पर देख सकते हैं कि दोनों के सिंटि यहां पर देखा जा सकता है कभी कभी due process भी लाग हो जाता है लेकिन constitutionally और जो real हमारा है वो है यहां पर processor established by law या फिर traditional rule of law भी उसको बोल देते हैं चलिए अब हम आते हैं article पर कि article क्या यहां पर बाते करना चाहते हैं तो इस essay के अंदर जो कि former professor है लोग के बीबी पांडे वो discuss करते हैं कि modern challenges क्या-क्या है traditional लोग के अब हम आगे बढ़ रहे हैं society का हमेशा एक rule होता है जब भी वो modernity की तरफ जाती है तो कुछ traditional चीज़े उसको छोड़ने ही पढ़ती है और traditional क्या होती है जो हम हमेशा से देखते हुए करते हुए आ रहे हैं तो पर्थात्मक इनको बोला जा सकता है कि हम हमेशा से इसको करते हुए आ रहे हैं लेकिन अब उन पर्थाओं को आगे बढ़ना पड़ेगा लेकिन फिर उनको modernize करने में भी कुछ challenges निकल के आया है क्योंकि public का procession उनके खिलाफ काफी खराब था और कहीं ना कहीं power resources का उनको नाम दिया गया इसी के लिए यहां पर example दिया जाता है जो अभी के IPC को बदला गया है या फिर जो Indian evidence act है उनको जब यहां पर बदला गया है तो उनको change करने का यहां पर example दे रहे है IPC कब आती है IPC जो आई थी वो 1860 में आए गी थी इसलिए इसको outdated माना गया कि यह तो colonial mindset से लाए गया है फिर code of CRPC यहां पर आती है CRPC क्या है code of criminal procedure code तो यह जब आती है तो 1973 में आती है फिर Indian evidence act यहां पर आता है जो कि आता है यहां पर 1852 के अंदर तो यह तीनों act जो है इनको बदल कर नाम दिया गया पहले को बदला गया भारतिय न्याय सही था जबकि second सही था आने वाली अभी कि ठीक हम दुबारा से उस पर काम कर रहे है फिर दूसरे का यहां पर नाम दिया गया कि नागरिक सुरक्षा second यानि CRPC को नागरिक भारतिय नागरिक सुरक्षा बिल के तरुपर यहां पर चेंज कर दिया गया और इसी प्रकार से evidence को यहां पर दिखाया गया कि जो आप evidence करते हो उनको दिखाया गया जो central government है उन्होंने कुछ step लिये है modernize करने के लिए जो outdoated law है उन्होंने example दिया है जैसे कि जन्विश्वास amendment and provision act 2023 यानि कि आम इनको समझ में भी नहीं आया है जिब उनके ओपर question mark उठाएगे कि नहीं ये ठीक से नहीं है इस ताइम पर MPs का बहुत सारे ऐसे थे जो पारलिय से introduce करने वाला new penal laws जैसे कि भारतिये नाय सहीता second भारतिये नागरिक सुरक्षा भारतिये साक्षा second bill 2023 यहां पर आते हैं उसके पात यह discrimination तो था यह तो ठीक किया गया था यहां तक लेकिन आप जो changing perception है rule of law के ब्रति लोगों का उस पे क्या है कि जो major challenge है यहां पर rule of law को perception में उसको देखने का जो नजरिया है वो यह है कि power resource बहुत जादा है यानि कि जो social requirement है आज के समय पे जो समाज की जरूरते हैं उसको बदलने के लिए यहां पर police encounter जैसी strategies का इस्तमाल हो रहा है जैसे कि bulldozer बगेरा का इस्तमाल होता है तो यह सारी चीज़े ठीक नहीं है कि आप किस प्रकार से अपनी power को एक तरीके से काम कर रहे हूँ उपर से हमारे जो state है वो कैसे state है welfare state यहां पर देखिय जाती है कुछ state होती है जो कि police state होती है कि police का यहाँ पर ज़्यादा power उनको मिलेगी अभी कोई police वाला कुछ यहां पर नहीं दे सकता ना किसी को मार नहीं सकता इसी वज़े से यहां पर एक्जामपल भी दिये गए है कि कैसे कुछ बुलडोजर्स का इस्तमाल किया जाता है कैसे यहां पर जो अभी जमू एंड कश्मीर के अंदर कुछ जो वहां के लोकल से उनको गिरफतार किया गया तो यह तो नया कश्मीर नहीं है यह तो पहले वाला कश्मीर ही यहां पर दिखाई दे रहा है यह तो गलत है कि आप पावर का बहुत जादा इस्तमाल कर रहा है और रैधर जो रूल ओफ लो है उसका यहां पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है तो investigation कैसी होनी से यह बहुत सक्त होनी चाहिए, बहुत stringent investigation यहाँ पर देखी जानी चाहिए next हम देखते हैं जो कि है potential pitfalls of current scenario देखिए यह बताते हैं कि हम example लेते हैं फ्रांस का, फ्रांस के अंदर भी कुछ दुरगटनाय हुई है जो कि दुरगटनाय थी कि वहाँ पर जो पुलिस के खिलाफ में कुछ आपके जो सफाई कर्मी है उन्हों ने वहाँ पर जाके protest किये और उन्हों protest के ऊपर जो है government अच्छे से ध्यान भी दिया और पुलिस को कही ना कही बोला कि नहीं आप लोगों का जो behavior है वो गलत है तो यहीं से इंडिया को भी एक तरीके से example लेना चाहिए कि जो potential है downside shift का कि नजरिया जो बदल रहा है जब आप implement करने चाहते हो कोई भी किसी भी कानून को आप जब लागू करने जा रहे हो तो हमेशा down approach से सोची है आप ऐसा मत सोची कि power से हम उसको कैसे ठीक कर सकते हैं rather जो down approach जिनके उपर वो कानून लगने वाला है देखिए अभी कितने जादा protest होते है forms low आता है उसके उपर protest होता है यहाँ पर फिर यह तीन penal code आते IPC आते इनके उपर प्रोटेस्ट यहाँ पर हो रहे है फिर अप यहाँ पर जो एक आपका जो ट्रांसपोर्ट एंड मोटर्स विकल्स का यहाँ पर amendment किया जाता है उसके उपर यहाँ पर प्रोटेस्ट चल रहे है हम देखें कि वह प्रोटेस्ट क्या है तो यह से बहुत सारे issues हैं जो कि unfair target कर रहे हैं कुछ लोगों को कुछ सम्हों को और जो basic principle होता है जो कि justice का basic principle है natural law को उसको यहाँ पर violate किया जा रहा है violence भी यहाँ पर फिर देखा जाता है तो देखें warning है shortcut approaches जो government लेने का सोच रहा है in the end में यहाँ पर author बिताते हैं कि वो कहीं न कहीं shortcut के against यहाँ पर warning होनी चीए चिताम नहीं होनी चीए क्योंकि बहुत सारे potential danger है खत्रे बहुत निकल जाते हैं जब कोई भी इंसान shortcut लेने की सोचता है या फिर जो rule of law है procedure of law जो हमने बनाया गया है उसको abridge करने की सोचता है माली जी एक कानून और इसके उपर से जाने की सोच रहा है तो यह इसके बहुत सारे खत्रे हैं तो इसलिए government को अपना जो faith है अपना जो विश्वास है जो हम traditional rule यहाँ पर रखते थे mechanism जो है हमारा model जो हमारा constitution निर्माता यहाँ पर बना के गए है सविधान निर्माता जो बना के गए है कि इसी तरीके से काम करना उस पर विश्वास रखना पड़ेगा government को और इसी तरीके से जो citizens है उनके लिए भी author यहाँ पर बोलते हैं कि देखिए वो भी जो उनके risk है उ उसके उपर काम करें चले नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं जो कि लिखा गया है यहाँ पर फुरकान कामर के द्वारा जो कि जामिया मिलिया इस्लामिया के अंदर management के professor रह चुके और यह बताते हैं कि ambitious push for values ethics in higher education so obviously बात है हमारे लिए भी हमारे ethics के paper के लिए important हो जाता है GS paper 4 में उसके अलावा higher education जो है GS paper 2 में भी हम इसको देख सकते हैं GS paper 3 के अंदर भी हम इसको मिला सकते हैं कि ठीक है वहाँ पर भी economic अंदर education policies यहाँ पर आती हैं तो यह सब चीजों हम देख सकते हैं सबसे जो important यहाँ पर बात की गई है वो है मुल्य की यानि कि मुल्य प्रवहा नाम से यहाँ पर एक scheme launch की गई है UGC के जवारा 2.0 का इसको नाम दिया गया है और यह modified virgin के मुल्य प्रवहा वन का जो की 2019 के अंदर notify किया गया था अब UGC क्या होती है UGC होती है आपकी university grants commission तो university के उपर जो भी rules and regulation होती है उनके जो grants होती है उनके जो पैसे मिलते है हर चीज़ पर यहाँ पर notification यानि कि एक higher एक body regulatory body है UGC यहाँ पर universities के लिए all India level पर तो यह यहाँ पर किया गया है अब हम देखेंगे कि ठीक है क्या क्या बदलाव यहाँ पर लाएगे उसको समझेंगे तो UGC recently बहुत focus कर रही है कि जो regulation है higher education के अंदर हम higher education किस education को मानते हैं जो आप university level पर आका पढ़ते हैं यानि कि आपकी graduation जो होती है या फिर आपकी यहा पर होती है या फिर PhD यह आते है higher education में secondary education हमें पता है जो कि 11-12 ना 8-12 तक कि आ जाते है फिर उससे पहले primary education होती है senior secondary होती है 10-12 तक तो यह हमारे education के criteria बटे हुए है schooling के अंदर या फिर आगे जाके भी तो यहाँ पर higher education के अंदर ethics के उपर बहुत emphasize कि यहाँ पर ethics यानिकी values जो होती है जिनको हिंदी के अंदर ethics में मुल्य बोला जाता है तो मुल्यों के उपर यहाँ पर बच्चों के ध्यान दिया जा रहा है और उसी को implement करा जा रहा है क्या guidelines है बहुत important है देखे सवाल इसी के उपर directly पूछा जा सकता है तो यह guidelines जो 2019 में इनको छोड़ दिया गया था उनी को amend करके मुल्य प्रवा 2.0 को यहाँ पर लाया जाता है और establishment करने की कोशिश की जा रहे है कि सभी के ऐसा environment बना चीए सभी colleges में सभी universities के अंदर जहां पर constitutional values का ध्यान दिया जाए दूसरा जहां पर fundamental duties जो है क्या क्या है fundamental duties 51A आर्टिकल 51A यहाँ पर बात करता है fundamental duties क तो इन सारी चीजों उसको यहाँ पर एक तरीके से बनाया जाए दो चीजों की बाते हो रही है fundamental constitutional values हमारी क्या क्या है fundamental duties क्या क्या मैं यहाँ पर prelims के लिए आप लोगों के लिए एक सवाल छोड़ रही हूं जिसको पता है comment में बताएगा कि article 51 जो हमारा add होता है बाद में यानि कि इसको इंद्रा गांधी आकर fundamental duties को यहाँ पर लाते है तो वो किस country से इसकी हमें सीख मिलिया क्योंकि originally तो यह constitution में नहीं था originally तो हमारे पास क्या था यहाँ पर fundamental duties नहीं थी सिरफ और सिरफ fundamental rights दिये गए थे fundamental duties का concept कहां से किस country से उठाया गया यह आप मुझे comment करके चलिए भी इसको थोड़ा easy बना कर समझते हैं इसलिए mind map पे चलते हैं तो mind map पे हम देखेंगे कि ethics higher education में देखना है मुल्य परवा two point और पहला देखेंगे ethics के उपर spotlight बहुत है देखें जो inception हो रहा है मुल्य परवा two point हो का इसको एक survey के द्वारा reveal किया गया है कि देखें जो अलग अलग organizations हैं इंडिया के अंदर अलग अलग universities हैं उनमें अलग अलग organization हैं उनके अंदर बहुत सारी unethical practices यहां पर की जा रही हैं और यह जो unethical practice है इthics का किसी भी पढ़ाई में integrate करने का मकसद होता है कि कुछ बहुत सारे ऐसे लोग जिनको पता ही नहीं है क्या ग गलत करना है उनके लिए यहां पर कानून है punishment है राइट उनके लिए यह सारी चीज़ें वो करेंगे उनको रोका नहीं जा सकता लेकिन जिनको नहीं पता है और अगर उनको बता दिया जाए समय से कानून से उनको punishment देने से पहले उनको अच्छे से समझा दिया जाए कि करना ठीक नहीं है तो इसी लिए यह चीज़ों पर इतना ध्यान दिया जा रहा है कि education के अंदर उसमें डालिए और इसमें क्या-क्या element होने वाले है element इसमें होने वाला है जैसे की फेवरेट टेरिजम का देकि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको जो उनको पसंद आते ह हो जाते हैं उनको यहाँ पर जादा समान या चीज़े दी जाती है recruitment में फिर हम देखते हैं कि training में भी ऐसा ही देखने को मिलता है कि training के अंदर भी बहुत सारे ऐसे लोग जो आपके फेवरेट है जो आपकी तारिफे करते हैं उनको पसंद करते हैं उनको आप जादा payment देत हो salaries वगेरा देते हैं तो यह सारी चीज़े देखने को मिलता है promotion में भी देखने को मिलता है फिर बहुत जगह उपर sexual harassment देखने को मिलता है कि क्या लोगों को सच में इतना अच्छे से पता ही नहीं है उनको जब यहाँ पर case studies दी जाएंगी मोलिकता की बाते बताई उनको पता होना चाहिए फिर gender discrimination सबसे जादा है कि gender के हिसाब से कि आपका क्या gender आप औरत है पुरे उस हिसाब से आपके साथ भेदभाव होता है फिर confidentiality के issue काफी जादा देखने को मिलते हैं कि कुछ ऐसी बाते जो confidential रहनी चाहिए थी जिनका किसी को पता नहीं होना एक्स हम देखेंगे sincerity needed in implementation implementation के अंदर यहाँ पर sincerity की जरूर आता देखें जितनी regulation होगी वो पूरा का पूरा ethical issue है higher education के अंदर माना कि उसको पूरी तरीके से 100% हो शायद यह ठीक ना कर पाए लेकिन अगर आप implement करेंगे उसको बहुत जादा sincerity के साथ तो यह regulate कुछ न कुछ तो जुरूर कर पाएगा जो root है जो कहीना कहीं जड है समश्याओं की उस जड पर हम काम करने वाले हैं जिससे जो आपका उपर जो वरक्ष आएगा जो पेड आएगा वो कहीना कहीं ओपर ठीक हो जाएगा तो थोड़ा बहुत stress तो यहाँ पर corruption का जूरूर देखा जाएग फिर हम देखते हैं कि transparency को recommend किया गया है जो guideline है वो prioritize करती है कि administrative जो decision making यहाँ पर है कोई भी किसी भी administration में युनिवस्टी के अंदर भी कहीं पर भी तो वो decision making के अंदर transparency होनी चाहिए जो भी privilege दिये जा रहे है किसी को भी यहाँ पर वो क्यूं दिये जा रहे है वो बाते बिल पीछे reason क्या था क्यों इसको कोई सुईधा क्यों इसको कोई position क्यों दी जा रही है तो वो university जब खुद से दिखाएंगी transparency रखेंगी कि कोई भी इसको जान सकता है तो आगे जाके बच्चे भी उसी तरीके से सीखेंगे फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर और भी जादा रोल जैसे कि हम देखेंगे कि necessity of accountability की भी जुरूरत है क्योंकि transparency की जब बात आती है तो आपको जिम्मेवारिता भी लेनी चाहिए कि ठीक है कोई भी काम हो रहा है तो उसके accountable कोन है जो उसकाम को कर रहे हैं वहीं उसके accountability रखते हैं तो यह सारी चीज़े किसी भी institution के interest के लिए बह जो भी आपके confidentiality है जो भी किसी चीज़ को बचा के रखना contradictory नहीं होना चाहिए आप ऐसा भी नहीं कर सकते हो कि confidential के चकर में RTI right to information जो होता है उसको मना करने लग जाओ नहीं आपको ध्यान रखता है कि कोई भी instruments अगर RTI के सच में वह खिलाफ है सच में किसी चीज़ से उसक के उपर फिर पनिश्मेंट अगरा भी दी जाएंगी फिर हम देखते हैं यूनियन्स के रोल्स की बात किया है रोल ओफ यूनियन्स तो मुल्या प्रवाद 2.0 यह स्टाफ एंड स्टूडेंट दोनों को ही यहां पर एंकरेज कर रहा है कि वह यूनियन्स को स्टूडेंट यूनियन जो है वो एक साथ आके अलाई कर सके अड्मिनिस्टेशन के साथ और यह सायद हमेशा ऐसा फीजिबल देखाने जाता है क्योंकि यू स्टूडेंट जो यूनियन्स होती है वो खास कर यहां पर एड्मिनिस्टेशन और जो आपके टीचर्स वगरा है उनी के खिला हो पाई यह से थोड़ी सी अंबिग्वीटी दिखाई देती है जब किसे सर्टेण टम्स गयरा को यहां पर को इसके ऊपर धीयन खा एक ओजार की तरह काम करेगा जब वो unethical practices को यहां बर higher institution से हटाएगा अगर बचों में higher institution से unethical चीजों को वो समझ जाएंगे तो वो आगे जाकर जहां भी काम करेंगे किसी भी organization के अंदर किसी भी institution के अंदर वहां जाकर भी वो इन practices को नहीं अपनाएंगे तो automatically यानि कि हम जो जड है उसी को ठीक कर देंगे जो automatically यहां पर जो पेट निकल कर आएगा organization के अंदर जो जहां पर हमें सबसे जादा ethics की जरूरत होती है वो सारी चीज़े automatically ठीक होती जाएंगे हाला कि यह पूरा का पूरा फिर से मैं आपको बता रही हूं कि 100% कोई भी चीज किसी से ठीक नहीं हो सकते है कि ठीक तरीके से किया जाना चीए अच्छी तरीके से काम करेगा भी आगे बढ़ते हैं जो की है understanding the EU carbon border tax देखिए लिखा गया है शशांक पांडे की जुआरा जो की climate and ecosystem की team के अंदर यहां पर एक researcher है तो यह बताते हैं EU के बारे में EU के हैं यहां पर European Union 27 देशों का यह एक समू है जिसके अंदर United Kingdom नहीं आता है तो यह एक ऐसा इसके अलावे इसमें Norway भी इसका पार्ट नहीं बनता है तो यह आपको थोड़ा सा पता होना चीए EU के बारे में फिर EU एक जैसे अलग-अलग होता है एशा के अंदर यह EU होगा अफरीका के अंदर भी यहां पर EU है African Union जिसके अंदर 57 Member Countries है यहां पर United Nations जिसके अंदर 197 Member Countries है फिर NATO की बात करें तो NATO भी यहां पर है North Atlantic Alliance तो ऐसे ही बहुत सारे कंट्री एक साथ मिल कर कुछ-कुछ यहां पर Alliance बनाती है ताकि उनको कुछ साजा Benefit यहां पर मिल सके अब हम देखते हैं कि क्या बाते की जा रही है देखिए EU का एक Carbon Border Tax ले रहे है Border Tax है Border से यानि उनके Border के अंदर अगर कोई भी सामान आएगा तो वो इस चीज़ को देखेंगे कि उसमें कितना उसामान की वज़े से Carbon यहां पर निकला है Environment के उपर और उसमें अगर जादा Carbon है जैसे कि Steel और जिसको बनाने में बहुत Carbon यहां पर इमिट हो जाता है तो यह सारी चीज़ों के बाद उसके उपर एक Additional Tax लेंगे और वो Tax कितना होगा वो बताएंगे एक अक्तूबर 2023 से इसको शुरू करने की बाद है कि Transition फेल की तरह हम Carbon को यहां पर खतम करना चाहते हैं लेकिन यह एक Extra Tax होगा जो कि एक अलगते Burden बन जाएगा किसी कंट्री के लिए जो जादा कर रहा है वैसे क्या यह लोंग टम में अच्छा दिखाई दे रहा है जी बिलकुल यह Environment के लिए बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है लेकिन क्या यह इंडिया के लिए भी उतना ही अच्छा है वो हम अभी कोडिफाई करेंगे कि यह ऐसा है या नहीं है तो देखें यूरोपियन यूनियों ने एक कार्बन इसको Adjustment Mechanism CBAM Carbon Border Adjustment Mechanism नाम का इन्होंने एक Mechanism को Concept किया प्रपोस किया है जो कि 2026 में जाकर Implement होने वाला अभी के लिए प्रपोसल स्टेज में है और इसमें कुछ Concern उठाए गए है कुछ Countries के द्वारा उसी मेंसे इंडिया भी एक Country है यह Policy कह रही है कि जो Tax Tax लिया जाएगा वो Carbon Intensive होना चाहिए इंपोर्ट के उपर तो यह कहीं ना कि इंडिया के CBAM एक्चुली में है क्या राइट कार्बन बोर्डर जो आपका Adjustment Mechanism वो क्या है तो CBAM EU का Initiative है ताकि जो Green House Gases है उनको यहां पर कम किया जा सके उनको यहां पर घटाया जा सके Reduce किया जा सके कितना Target लेके चलना है यहां पर 55% का 2030 तक जो कि पहले 1990 का अगर कोई भी चीज आपको percentage निकालने है माल लीजिए तो percentage निकालने के लिए कोई चीज होनी तो चाहिए कि इसके जगहे पर इसके compare में तो यह जो 1990 का यहां पर कार्बन होता था उसके compare में उसके Target में 2030 तक आज का जितना कार्बन है उसको 55% कम करना है तो यह हमारा percentage निकल के आ रही है फिर हम बात करेंगे कि ठीक है Target यह भी हमें समझ में आ गया है लेवल भी समझ में आ गया है तो mechanism design कैसे किया गया है देखिए mechanism जो है ना उसका design इसी तरीके से किया गया है जैसे EU का यहां पर emission trading system काम करता है अब emission trading system क्या है देखिए इसके अंदर भी इसका aim भी यही है कि जो greenhouse gases है उनका emission यहां पर कम होना चाहिए अब आप सवाल पूछेंगे मैं ग्रीन house gases का emission कम करने पर लोग क्यों लगे हुए क्यों यहां पर इतनी जादा बाते की जाती है तो देखिए चलिए हम थोड़ा सा इसको भी समझ लेते हैं यह हमारी अर्थ के उपर अपनी waves को यहां पर भेजता है Sun rays जो होती है वह आती है short range की यहां छोटी होती है ठीक है short waves यहां पर बोल सकते है आर्थ के उपर कहां ही पर, यहां पर हमें ओशन मिल गया, पानी मिल गया है फिर हम दूसरी तरफ जाते हैं आर्थ पर, तो यहां पर हमें ग्लेशियर या फिर आइस मिल जाती है पहाडों के उपर, aviation के उपर ठीक है, तो यह ice line होती है यह ice है यहाँ पर फिर हम next आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर trees वगेरा है पेड़ पोदे हैं, greenery है तो कुछ इस तरीके सी हमारी अर्थ हमें दिखाई देती है कहीं पर हमें desert दिखाई देता है यह desert का area है ठीक है, तो कुछ ऐसा हमारी अर्थ का पुरा का पुरा surface है और बीच में भी, यह sun जो आ रहा है बीच में यहाँ पर कहीं पर बादल भी होते है ऐसा ही तो नहीं होता है यहाँ पर बादल है, जो कुछ यहाँ पर sun rays को अपने पास trap कर लेते हैं आगे जैसे पीछे से यहाँ पर माल लीजिये, आ रही थी 2, 3 rays यहाँ पर आ रही थी 4 rays और उनको आगे इसने 2 को भी जाने दिया बीच में इसने कुछ परसेंट उसको यहाँ पर रख दिया, कुछ को reflect कर दिया, वापिस भेज दिया इसन के पास ही वापिस आईए, अब हमें यह पता चल गया, अब जो rays यहाँ पर आएंगी बरफ के उपर 90 परसेंट तक की जो होगी वह reflect हो जाएंगी वापिस चली जाएंगी, अब जो यह आर्थ से उपर जाती है तो यह जाती है यहाँ पर लोंग वेस के अंदर वापिस जब वह यहाँ पर ट्रीज के उपर आएंगी ग्रीनरी के उपर आएंगी तो 50 से 60 परसेंट तक यहाँ पर यह कंजूम कर लेंगे और वापिस इसको एटमस्वेर में छोड देंगे ठीक है वापिस छोड रहे है यहाँ से जा रही है बरफ से जा रही है और पानी से भी लो ट्रोपोस्वेर यानि कि यह जो पेड़ पोदे यहाँ पर है इनके जस्ट उपर 10 से 12 किलोमीटर जो एरिया है उसके जस्ट उपर हम यहाँ पर हमारे ट्रोपोस्वेर को देख पाते हैं और यह होती है सबसे पहली यहाँ पर उसके उपर हम जाते हैं तो हम पाएंगे स्ट एपर बरा जब पर ये स्टार्टो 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 स्टी पर पर और आने तो अच्छन writing को एन किchen रोक उनको रोग दे रही है यही पर रोग दे रही है अब यह Greenhouse gases क्या करती हैसरी प्रकुछ फ्लोरोक बहुत important green house gases हैं ये chlorofluoro तो ये सारी green house gases यहां पर निकलती है अलग अलग जगा पर अलग तरीक से निकलती है ये green house gases क्या करेंगी कि ये अर्थ से उपर होकर यहां पर ozone layer के पास में इकठी होनी शुरू हो जाएंगी अब ये green house gases जो यहां पर इकठी हो चुकी है ये यहां पर ऊपर से तो sun की rays को अंदर आने देंगी नीचे आ जाएगा लेकिन नीचे से क्योंकि वह long waves है उनको ऊपर नहीं जाने दे रहे हैं आप यहां से देखिए यह rays नीचे आ रही है क्या यह rays यहां से ऊपर जा पा रही है हां कुछ पर्सेंट यारही है जो क्या ओपर जे रहे हैं 2, 4 5 10 पर्सेंट लेकिन जादा तर SHG वापीस जाना था यहीं पहली तो यहीं पहली तो यह हो रहा है एटमस्फेर यहां पर गरम हो रहा है यहें अर्ध-क कर भ giàंग है यहां टो यहां पर फिगल P ठीक है glaciers पिंगलेंगे glacier पिंगलेंगे से क्या इतना फरक पड़ेगा क्योंकि अर्थ के उपर सिर्फ एक ही परसेंट यहां पर हम बोल सकते हैं कि clean water है जो कि पीन याग है जो ज़्यादा तर glaciers में है एक तो वो वेस्ट होगा दूसरी बात हमारा जो sea है हमारा जो land बने हुए continent वो एक sea level से उपर बना हुआ है जब अगर यह glaciers पिंगलेंगे तो sea के अंदर पानी भरेगा और यह land के उपर आकर इसको समर्ज करतेगा यानि कि पानी के नीचे land डूब जाएगा बहुत सारे land यहां पर डूब जाएंगे तो यह सारी समश्या यहां पर देखने को मिलती है चली अब हम समझ चुके यह पुरा का पुरा की इसा यूट्यू चाता है इस पूरे आर्टिकल को समझने के लिए कि इंडिया के ऊपर यहां पर क्या response है क्या impact पढ़ने वाला है वो हम देखते हैं कि इंडिया के ऊपर क्या होगा तो सबसे पहले देखते हैं कि जो इंडिया है अगर रिपोर्ट के हिसाब से देखे तो ग्लोबल ट्रेड रिसर्च इनिशेटिव के द्वारा यहां पर एक रिपोर्ट निकाली गई है और उसमें इंडिया टोप 8% यहां पर कंट्रीज के अंदर आता है जो आप देख पाएंगे कि टोप 8% ऐसी कंट्रीज के अंदर इंडिया यहां पर आ रहा है जो कंट्रीज CBM से एफेक्ट होने वाली है चाहे इंडिया में देखे तो क्या होगी टोप 8% स्टील की इंडिया के आप बनाने में सबसे जादा यहां पर बनता है तो स्टील की इंडिया के ओपर बहुत जादा यहां पर इंप्टीड होगी इफेक्ट पढ़ेगा 2022 का अगर डाटा हम देखें तो 2022 में जो एक्सपोर्ट हुआ था इंडिया की तरफ से European Union में 27% उसमें से यहां पर iron गया था यानि लोहा गया था steel गया था और aluminium गया था और यह जो product हमने भेजे थे वो अगर value निकाले तो वो लगबग 8.2 billion के थे अगर EU इन सारे products पे और जाता tax लगाता है carbon करता है तो इनको हमें कम करना पड़ेगा और यह जो वह ना इंडिया का नुकसान होगा इस तरीके से और जो industries है क्योंकि उनके पास खपत इतनी जादा नहीं हो रही है जो इनको manufacture कर रही है बना रही है तो उन पर भी नुकसान होगा क्योंकि वो लोग भी अब इसकी खपत तो consumption तो इसका करवा नहीं पा रहे हैं लेकिन इसको बनाव जुरूर रहे तो इस से क्या होगा उनको इसके rate को यहां पर cheap करना पड़ेगा सस्टा करना पड़ेगा अब उसका क्या होगा नुकसान होगा कि जितना उनको यहां पर लग रहा था पैसा किसी चीज को बनाने के लिए उससे कम में उसको बेचना पड़ जाता है तो वो तो बहुत साथा इंपेक्ट करेगा तो overall ये इंडिया के लिए इस तरीके से खराब है फिर इंडिया के हमारे पास potential अभी क्या-क्या सेनेरियो है कि इंडिया कर क्या-क्या सकता है तो क्या-क्या impact होने वाला है तो इंडिया के उपर जो current सेनेरियो उसमें response है जैसे पहला तो इंडिया negotiate कर सकता है EU के साथ की क्योंकि हम पहले ही यहाँ पर FTA बनाने की बहुत कोशुश कर रहे है FTA क्या है free trade agreement इसमें हम पहले ही बोल देंगे कि हमारा free trade agreement है अगर यह हो जाता है तो हम कुछ negotiation करेंगे हम बोलेंगे कि नहीं हमें इसके उपर tax अगरा नहीं देना है दूसरा यहाँ पर हो सकता है कि ऐसे policy को WTO के अंदर भी इंडिया जाकर challenge कर सकता है WTO क्या है एक regulatory body yet पूरे trade पे पूरी जो world का trade होता है तो world trade organization इसका नाम है इसमें भी जाके change कर सकता है इंडिया की current अभी की क्या-क्या policies बनाए गई है इंडिया के द्वारा तो current policies की बात करें तो इंडिया में दो act हम देख पाएंगे जो सबसे पहला act है इसके उपर वो है energy conservation act 2001 देखें यह जो 2001 का इसका जो draft है वो खुद भी carbon trading mechanism के उपर बात कर रहा है दिसंबर 2022 के अंदर इसको amend किया गया था और carbon का credit trading system को introduce किया जाता है इंडिया के अंदर ताकि climate change जो हो रहा है उसको इम्यूजन की अहता सके उसके प्रतिक clean energy की तरफ जादा इंडिया बढ़े तो यह इंडिया खुद ही अपने आप ही कर रहा है self regulation कर रहा है दूसरा देखेंगे green credit program rules दोहजार तेस तो यह जो green credit के program rules हा रहे है दोहजार तेस के वह यहां पर क्या-क्या है तो ministry of environment की तरफ से इन rules को यहां पर निकाला गया है और इन rules में बोला गया था कि जो green credit program है वह एक voluntary system होने वाला है यानि कि इच्छा से कोई करना चाहता है तो अपनी इच्छा से यहां पर यहां पर काम करें तो यह भी यहां पर इंडिया के तरफ से देखा जा जाए दो जगाओं पर फिर हम at the end बात करें कि ठीक है जो introduction हो रहा है उसका पूरा का पूरा हिसाब यहां पर देखे तो हमें दिखरा है कि देखे critical changes तो है इंडिया की economy के लिए इंडिया की जो सबसे बड़ा sector है इंडिया का industry sector जिसे इंडिया यहां पर बढ़ाना चाहता है क्योंकि मैं आपको बहुत बार समझा चूँ क्योंकि इंडिया यहां पर agriculture से direct industry को skip करके पहुँच गया था यहां यूपियसी में क्यों important हो जाता है तो क्योंकि यहां पर मेंस में आभी 2019 में भी एक सवाल देखा गया है जिससे पूछा गया था कि analyze the role and impact of carbon taxes and carbon trade which is currently debated worldwide as a climate change mitigation strategy तो यह भी important हो जाता है चलिए next article देखते हैं जो कि है exploring इंडिया's diverse cultural heritage through GI tags देखें GI tag की यहां पर बात हो रही है तो यह एक data दिखाया गया है कि stage wise क्या क्या GI tag किस किस चीज को मिले हो यहां पर 17 ऐसे project है थास्टे को जिनको 6 state के अंदर और यूटीज के अंदर GI tag दिया जाता है तो सबसे पहले GI tag actually में होता क्या है GI tag होता है geographical indication tag यानि कि कोई सामान जो एक ही geography में बढ़ता है जैसे कि आप लोगों ने यहां पर अलग अलग चाय के नाम सुने होंगे ताज चाय सिक्किम चाय या फिर दार्जलिंग की चाय तो यह जो दार्जलिंग टी है यह क्या है यह टी को एक तरीके के प्रोडेक्ट को एक GI tag मिलावा कि वो वहीं पर निकलेगी फिर नागपूर के यहां पर औरंजी जाते हैं नागपूर के संत्रे यहां पर आते हैं वो भी यहां पर देखा जाता है तो यह GI tag होता है कि कोई ऐसा कोई भी जगर है जहां पर specially कोई चीज बनती है तो वहां पर उसको यह tag दिया जाता है क्या यह सिरफ fruits हो गया रहा है नहीं सारे चीज़ों को मिलता है नहीं आपके कोई cultural आपका वहां का कोई है जैसे कांजी वरम साड़ी आप लोगोंने सुना होगा कांजी वरम साड़ी तो वो भी यहां पर दिखाई जाती है तो यह सारी चीज़े ह फिर ओडिसा से लेकर यहां पर दोंगल्या फुट शाल ओडिसा में इसको जी आई टैक का हैंडिक्राफ्ट के अंदर यहां पर डॉंग कारिया शॉल जिस तरीके से आपने सुना होगा और भी ऐसे शॉल से जैसे कि कश्मीर के कुछ उनको भी यहां पर ऐसे जी आई टैक दिया जाता है फिर सुन्दरबन हनी वेस्ट बेंगोल में यहां पर जी आई टैक उसको मिला है वेस्ट बेंगोल के अंदर किसको मिला है सुन्दरबन हनी को सुन्दरबन हनी कहां पर होगा सुन्दरबन के जो फोरेस्ट है जो कि इंडिया का सबसे बड़ा लाजस्ट हम उ देखे तो अगरी कल्चर में अल्मॉस्ट वन नैंटी सिक्स ऐसी जी आए टैक की रिजिस्ट्री मिली हुई है पांच मेजर केटिग्रीज में फूड स्टप में 38 को जी आए टैक मिला हुआ है हैंडी क्राफ्ट में 285 को यहां पर मिला है मैनुफेक्ट्रिंग की अगर बात क हैं और फिर हम देखेंगे कैरला के अंदर 39 महराष्टा 35 उत्रखन 27 वेस्ट बंगोल ओडिसा मद्यप्रदेश राजस्तान इन सारे स्टेट्स में को काफी सारी चीजों को मिला है यह क्या है यह भी एक पेंटिंग का यहां पर एक्जांपल दिया हुआ हुआ है जो कि है सह प्रचुरिंग फूड अगरी कल्चर अगे यह स्टेट वाइस इनको सारा बाटा गया है क्या क्या यह जी आए टेग से कौन-कौन से बिल्कुल इंपोर्टेंट तरीके से बताये गए हैं वह यहां पर डिसक्स ना करके इंडियन एक्स्प्रेस में इनको डिसक्स किया गया सहींता 2013 यहां पर लाई गई है IPC को छोड़ कर यह जो 2013 बोल दिया मैंने सॉरी 2023 यह जो आई है इसके अंदर कुछ चेंज किया गया इसके अंदर जो सेशन है आपका तो 16106 जो सेशन है IPC अब उसको बोल सकते हैं इसका बोल सकते हैं उसमें कोई ड्राइवर अगर यहां प पर फिर आपके बस ड्राइवर हों और वो किसी को हिट करके और वहां से भाग जाता है तो उसको यहां पर 10 साल तक की सजा मिलेगी पहले जो यह सजा थी यह दो साल की होती थी तू यह जो इसको 10 यह से लिए बढ़ा दिया गया है और वो कही ना कही अकोर्डिंग टू जै पड़ कर मार देते हैं तो इसी वज़े से उनको भागना पड़ता है तो इसी वज़े से इन सारे कारणों से क्योंकि इन में कोई डिफ्रेंशेशन नहीं दिखाया गया है तो प्रोटेस्ट पूरे देश भर में हो गया सभी जो 24 से 26 स्टेट्स हैं उनके अंदर ट्रॉक्स बहुत ही गलत पॉइंट है सेंटर की तरफ से सवाल उठाया गया कि देखिए आप किसी को माल लीजिए यहां पर आपने हट कर दिया आपका एक्सिडेंट हो गया तो आपको पहले यहां पर जो मेडिकल्स विधाय हैं उनको बताना पड़ेगा इनफॉर्म करना पड़ेग आप इनफॉर्म नहीं कहा रहा है तभी आपको सचा मिलेगी लेकिन फिर भी उनका बोलना है कि मोब के साथ ने यहां पर स्तित्थी में प्रस्तूत नहीं रह सकते हैं मोब क्या होता है भीड भीड के सामने तो वो नहीं रह सकते हैं क्योंकि भीड उनको डर लगता है कि ऐस से बहुत सारे इंसिडेंट हुए है कि पहले ड्राइवरों को पीट-वीट कर मार दिया गया है तो इसी वज़े से ये कहीं न कहीं समश्चा दायक है इसी के ओपर पूरी की पूरी डिबेट यहां पर चली हुई है तो जो अमेंडमेंट का सेक्शन 6106 का 2 है भारतिय नाय शा यह लेकिन इसी के खिलाब प्रोटेस्ट किया जा रहा है जो कि पूरे डिबेट के अगर अंदर देखा जाए तो क्या प्रोटेस्ट जस्टिफाई यहां पर खुद को कर पा रहा है तो हाँ इसकी जस्टिफिकेशन ठीक नजरा रही है कैसे बदलाव करने की बात है जब से यहां पर मान रही है तो यह इस इस केंड बी जस्टिफिशेबल नेक्स हम चलते हैं इस साइंस इन टेक्नोलोजी से बहुत इंपोर्टेंट यहां पर मुद्दा है पिछले वाला कहां पर यह लास्ट आल आर्टिकल था यह हमारा जी एस पेपर टू के लिए इंपोर्टें कि पब्लिक हेल्थ के अंदर जो सर्जिकल केर है यानि कि आपको जो सर्जरी प्लस सर्जरी के बाद जो ध्यान आपका रखा जाना चाहिए यह दोनों की दोनों केर ही नेगलेट की जाती है नजर अंदाज की जाती है तो यह क्यों होता है चलिए देखते हैं इंडिया की ज एकसेस है बहुत ही कम खासकर जब हम रूरल एरियास में यहां पर जाते हैं और रूरल एरियास की बात यहां पर करते हैं millions ऐसी बहुत सारे minor minor छोटी-छोटी surgeries हुई है लेकिन उन में से जो इस surgeries होती है इसमें बहुत ही जादा higher need है अगर यहाँ पर 10 लोगों की सरजरी एक दिन के अंदर किसी होस्पिटल में हो रही है तो आप यकीन मानिये कि वहाँ पर 50 सरजरी की इंपोर्टेंस है खासकर जो छोटी सरजरी होती है लेकिन क्योंकि अवेरनेस कम है क्योंकि रिसोर्सी कम है इन्ही कारणों की वज़े से रूरल एरियाज के अंदर ग्रामिन जो शेत्र होते हैं उनके अंदर बहुत सारे लोग सरजरी को आउप्ट ही नहीं करते हैं सरजरी के लिए जाते ही नह एक लेंसेंट कमीशन है ठीक है अकोडिंग टू लेंसेंट कमीशन जो है ग्लोबल सरजडि के ऊपर उन्होंने यहां पर बताया है कि जो इंडिया का रेट है surgeries का यह बिल्कुल important article हो जाता है ऐसे के लिए भी कि इंडिया का जो rate है surgeries का और यह आपको लिखने चाहिए याद होने चाहिए जब आप अपनी answer writing करते हैं तो यह सब चीजे आपको पता होने चाहिए जो कि news paper से ही नल सकती है कि इंडिया के अंदर जो surgeries का rate है वो बहुत ही कम है जितना चाहिए होता है actual जितनी need है उससे बहुत कम है और इसके पीछे कुछ factors है जैसे कि क्या क्या factors है population जनसंख्या का size बहुत बड़ा है as compared to doctors doctors का size बहुत कम है sitting की यहाँ पर बात होती है कि फिर से doctor कम है और वो कितने time तक किसी एक patient को यहाँ पर ले सकते है फिर कुछ और other variables भी यहाँ पर है कि पैसा लोगों के पास कम है या फिर आयुष्मान कार्ड जो है जो गरीब people है उनके पास सभी के लिए वो बन नहीं गए है number of surgery यहाँ पर कितनी कम है demand जितनी चाहिए उससे कम वो हो जा रही है तो यह स कुछ लोग भी ऐसा करते हैं कि surgery जो है एक तरीके से वो एक luxury की तरह यहाँ पर देखा जा सकता है कि कुछ लोग जो luxury को afford कर सकते हैं जिनके पास पैसा है वहीं यहाँ पर जाकर जादा इसको ले सकते हैं और यह जो basic right होना चाहिए humans के लिए जो एक health basic right होना चाहिए कि सबस जरूरी है प्रात्मी के right है यह basic ना होकर जादा population जो इंडिया की है उनके लिए एक secondary right होता है कि ठीक है हमारे पास जब पैसा होगा तब हम देखेंगे फिर जो लैंसेंट का commission है उनके पास भी limited data है लेकिन जितना data उनके पास था उस limited data में से यहाँ पर 90 परतिशत ऐसे ग् पैसे नहीं है यह सर्जरी नहीं करवा रहे हैं जबकि उनको requirement है यानि कि अगर माल लीजिए अब मैं आपको थोड़ा और इजी बनाती हूं एक गाउं है जिसके अंदर population है 1000 लोगों की उन में से सो लोग ऐसे हैं जो बिमार है और उनको अलग-अलग surgery चाहिए किसी को anything उनमें से सो लोगों को यहां पर मैंने 1000 लिख दया लेकिन 1000 लोग है total population उनमें से सो को यहां पर dental surgeries की जरूरत है इनमें से 10 लोग ही ऐसे होंगे जो actually में surgery करवा रहे हैं इंडिया के अंदर ये data निकल कर आ रहा है कि इतनी population में से यानि कि 10% ही लोग ऐसे हैं जो इस काम को कर पाते हैं 90% बचे हुए लोग जो ऐसे वो अलग अलग कारणों की वज़े से surgery को opt नहीं कर रहे हैं यह हमें data बता रहा है barriers क्या क्या है बाधाई क्या क्या है इसके अंदर अलग अलग barriers है जोग्रोफी भी एक barrier है कि आप किस जगह पर हो वहाँ पर hospital है नहीं है आपका अच्छे hospital है फिर lack of resources अगेन मैं बार बार इस चीज़ को बोर रहे हूं कि एक तरीके से luxury है ये करवाना तो पैसे की कमी है यहा पर देखा जाता है कि कहीं ना कहीं यहां पर जो क्वालिटी है वो कम है तो इसलिए लोग डर जाते हैं फिर quality जो है केर की कि आप सर्जिरी के बाद किस तरीके से केर करेंगे वह भी यहां पर कमजोर है फिर financial implication तो यहां पर देखे ही जाते है नेक्स्ट हम देखेंगे जो क कि है gaps in surgical care gaps क्यों आ रहे है gaps ही तो हो गया ना कि यहां पर सो लोगों को चाहिए था और दस ने करवाया तो यह क्या है वीज का यह होता है आपका gap की gap देखने को मिलता है तो इंडिया का जो surgical system है वो civilian initiative के ओपर काम करता है लोगों को खुद उनको जाना पड़ता है हाल के ब फिर भी जो meaningful improvement है वो तभी हो सकता है जब यहां पर systematic lapse जो है system के अंदर जो कमिया है उनको totally खतम कर दिया जाएगा redact कर दिया जाएगा तभी यहां पर चीज देखा जाएगा फिर हम next देखते हैं कि lack of national surgical action plan की यहां पर कमी देखने को मलते हैं जब हम इस issue को tackle करने की बात कर रहे हैं कम ठीक करने की बात कर रहे हैं तो हमें सबसे पहले यह accept करना पड़ेगा कि problem तो है existence तो है problem तो यहां पर समश्या है ना attention भी तो करने पड़ेगी जैसे कि जो development of national surgical obstric anesthesia plan NSOAPS हम अपने problem को देख लिया है बहुत सारी ऐसी Asian countries हैं जहां पर आपको यह national plan दिखाए देता है कि पूरे Asia के अंदर यह plan होगा कि यहां पर national खुद ही वो लोग जा कर देखेंगे African countries में भी यहां पर यह देखने को मलता है तो इसी तरीके के कुछ plan इंडिया के अंदर भी लाने की जरूरत है ताकि इंडिया भी substantial यहां पर effort कर सके जब वो implement करना चाहता है ऐसे plans को तो देखें बहुत से significant hindrance तो हमें दिखाए दे रहे हैं जब हम अपनी इसको surgery को improve करना च चीए तो यही है कि देखें lack of problem है health care under negligible attention कम दी जा रही है national health policies के उपर attention कम है यहां पर उसके अलावा हमें यह भी देखना होगा कि इसको जो exciting अभी के लिए जो exist करता है ऐसे data को यहां पर utilize किया जा सके जादा से जादा फिर यहां पर एक नई policy बनाई जा सके surgical care के नाम से ह हम इसको बना सकते हैं अलग अलग policies जो होती है उसके बाद current studies जो अभी कि studies की गई है उनके data को भी यहां पर लिया जा सकता है उस policies में include करने के लिए ताकि अच्छे से अशी policy यहां पर बन सके दूसरी countries का हम example ले सकते हैं कि उन्होंने किस प्रकार से क्या policy बनाई है और कही हमें जो data collection mechanism है उसको भी यहां पर improve करना ही पड़ेगा चलिए next हम आज के आखरी आर्टिकल की तरफ बढ़ गए है जो की बात कर रहा है साउथ कोरिया सूपर कंड़क्टिविटी claim received with new data बहुत important आर्टिकल है जीएस पेपर 3 के अंदर आपका important हो जाता है science and technology में और science and tech के portion में भी super conductivity जो की आपका आता है बायो टेक के अंदर प्लस बायो टेक में भी इतना नहीं आके जो प्लस में space प्लस अलग अलग जो आपकी conductivity का matter है उसके अंदर आता है तो देखे क्या है यह वो तो मैं आपको समझा दूंगे लेकिन उससे पहले एक word पर आपको ध्यान देना बता है आपने अगर कुछ भी थोड़ा बहुत भी अगर science पड़ा है तो आपको हमें दो चीजों का तो पता ही है 7th 8th class से ही पता है कि दो प्रकार की यहां पर material होते हैं एक material क्या होते हैं जिनको बोला जाता है insulator insulator क्या होते हैं जो आपके current को पास नहीं होने देते हैं द जादातर कपड़े ऐसे होते हैं जो current को एक दूसरे से पास नहीं होने देंगे आपके अगर किसी चीज में current लग रहा है कोई ऐसा उपकरन कोई product अगर आप उसको कपड़े से टच करेंगे तो current पास नहीं हो पाएगा बहुत कम हो जाएगी उसकी intensity बहुत कम हो जाएगी फ आपकी AC की जो wiring होती है जादा तर उनको बोला जाता है कि copper की दीजिएगा तो क्यों होती है copper की wiring वह हम समझेंगे इतना आपको समझ में आ गया है आप हम समझेंगे कि electricity actually में जाती कैसे है किसी भी चीज के अंदर जब हम उसको भेजते हैं किसी भी electron को electricity जब जाती है तो वह कैसे यहां पर conduct होती है तो देखिए माल लीजिए हमारी AC की बात अब हम करते है ठीक है AC यहां पर बनी हुई है white color का यह compartment है यह पूरा का पूरा AC का और यहां से खुल रही है यहां से यह हवाई दे रही है अब अगर हम इस AC के अंदर चले जाए और अब हम इसकी copper की wiring की ब इस copper को हम यहां पर ले ले एक copper को भी अगर हम जूम कर और इसके अंदर जाए तो हम इसके अंदर इसके बहुत सारे elements को देख पाएंगे जो कि छोटे छोटे copper के positively charged यहां पर होते हैं हमेशा प्लस होंगे कोई भी चीज अगर आप ऐसे material को देखेंगे तो हमेशा प्लस दे तो वह electron यहां से यहां से यहां से क्रोस होंगे और जब ही वह electron इन जो copper के पहले ही C पलस हम यार लेक लेते हैं जो copper के पहले हैं उनके साथ जब भी भीडेंगे थोड़ा बहुत क्योंकि एक जगा से कोई चीज आ पास करो एक रास्ता है रास्ते के ऊपर बहुत सारे आप पथर रखे हुए है पेड है और आपको उस रास्ते से क्रोस करना है कुछ लोग होंगे जो ठीक है बहुत कम जगा से क्रोस कर पाएंगे लेकिन कुछ लोग हो सकता है उनको लगेगा को किसी को कहीं पर तच होगा तो जब यह टच होता है एक दम से heat को generate करते हैं अब एक द हीट निकलेगी हीट निकलेगी आपने दोनों हाथों को जब एक दूसरे के साथ जिस तरीके से गिसाएंगे कुछ ताइम की बात तो रसिस्टेंस पैदा होता है राइट तो यह हीट यहां पर जेनरेट होगी तो यह क्या हो रहा है जो इलेक्ट्रोन की कुछ पावर थी वह अमाल लीजे पहले इसकी पावर थी 10 अब यह माइनस होके 8 रह जाएगी क्योंकि कुछ पावर इसने उपर दे दी ना जो कि हीट में बदल गी और हीट से क्या बन रही है एनरजी बन रही है तो यह एनरजी इसी में वेस्ट हो जा रही है इसलिए जब आपका फोन कभी गर गरम होता है या कोई भी चीज़ जब आप उसको इलेक्ट्रोन के साथ चार्ज करके रखते हो तो आपने देखा हुआ कि वह कुछ समय के बाद गरम हो जाता है तो यही कारण है गरम होने का तो अब हमें एक बात तो समझ में आ गई है कि जो कंड़क्टर होते हैं जो आज स बेजना था वहां तो नहीं पहुँच पा रही है तो वहीं बह रह जा रही है राइट अब हम दात करेंगे कि अगर सूपर कंड़क्टिविटी क्या है तो कंड़क्टिविटी से ही वर्ड अगर सूपर आगे लग जाता है तो सूपर कंड़क्टिविटी हो जाता है यानि वो बिल्कुल भी electricity को थोड़ा सा भी resistance ना करें, रोके ना, तो ये हम कैसे कर सकते हैं, पहले भी कुछ superconductor है, यहां पर yes है, इन्हीं का कुछ examples भी आगे मैं दिखाऊंगी कैसे होते हैं, आप जो यहां पर पहले copper के यहां पर पहले ही ions गे रहा हैं, see positive, इनको freeze कर दिया जाता है, क्योंकि देखिए, जब आप electron को यहां पर भेजेंगे, तो यहां पर थोड़ा सा तो बदलाव होगा ना, vibration होगी थोड़ी सी, vibration जब यह इस से भीड़ेगा, तो vibration होगी, heat निकलेगी, लेकिन जब यह freeze हो जाएंगे, अपनी एक ही जगा पर यह ह temperature किया जाता है, liquid nitrogen का यहां पर इस्तिमाल किया जाता है, माइनस 260 degree से भी यहां पर कम temperature को किया जाता है, तब हम ऐसे superconductivity को बना पाते हैं, लेकिन पहले एक study हुई, जो कि South Korea की तरफ से की गई थी, और वो study में K99 यहां पर एक प्रोड़क्ट का यूज किया गया, और यह जो 28 degree जो room का temperature होता है, normal जो आपका, उसमें भी superconductivity लेके आ सकता है, देखिए यह बहुत ही बड़ा reveal था, 2023 में यह आता है, लेकिन फिर हमें पता चलता है कि यह fail हो जाता है, ऐसा कर नहीं पाता है, फिर से इसका revival करने की बाते हो रही हैं, आप बोलेंगे superconductor तो हमें के यह होँगे कि जो आपकी light यहां पर जादा लगती है, आप light का इसतेवाल कर रहे हैं इस चलाने के लिए, या भी शरती यहां तो मालनीज़े, heater चलांहें के लिए, आप इस जो light का इस चलाने में तो वह कुछ light लग रहा है है, इस उसका यूज हो रहा है, कुछ light आपकी यह जो इनकी magnetic field होती है जो अंदर magnet है जो चीजों को अपनी तरफ खीच रहा है मैंने बताया इसको freeze कर दिया जाता है freeze करेंगे तो magnet को बाहर निकालेंगे ताकि यह electron को अपनी तरफ ना खीचें magnet या तो आपका push करेगा अपनी तरफ या फिर pull करेगा दूर भेजेगा यह एक ही साथ में अपनी तरफ push भी कर रहा है दूसरी तरफ यह pull भी कर रहा है तो यह इस तरीके से मयो नाम से जो कि जेपैन की ट्रेन है जिसके अंदर सूपर कंड़क्टिविटी का इस्तमाल करके उसको magnet की तरह हवा में उड़ाय जाता है उसके जो टायर होते हैं वो हवाई जहास की तरह जब वो बहुत फास चलती है चलती है तो उसके टायर आटोमेटिकली अंदर चले जाते है उपर की तरफ यहाँ पर चले जाते है और वो हवा में ही यहाँ पर दोड़ती है यानि कि वो जमीन में बिल्कुल भी नहीं आती है उसके जो ट्रैक होते है हमें फ्रिक्शन का इस्तमाल करना पड़ता है किसी उसको चलाने के लिए घिसाने के लिए जब हो गिसते है पहांसे हीट बनती है हीट बनती ह्एज दो आगे देकर वड़ती है लेकिन यहां पर उसकी जुरूरत नहीं बनेगी अभी समझ्ण च्राइचर मैंटीन करना परता है लिकुएड नाइट्रोजिन को डालना परता है मेहंगा आता है अगर सेम चीज थोड़ा कम पैसे में हो जाते हैं अगर सेम चीज नॉर्मल टेंपरेचर पर हो जाएगे तो हमारे लिए बहुत फाइदे मंद होगा चले अब हम इसको मैंड मैप से सबस्ते हैं कि पुरा वह क्या बोलता है अब हमने कंसेप्ट पुरा समझ ल दूसरा हम देखेंगे जो कि सुपर कंडुक्टिविटी को समझना कि एलेक्ट्रिक करन्ट को बिना रेसिस्टेंस के बिना उसको रोके अराम से फ्लो करने देता है यह हम पहला पुरा समझ चुके हैं थार्ड हम समझेंगे कि LK99 जो कि 2023 के अंदर आया था वह कह रहा था हम कुछ हमने जादा स्टडी पर की है और अभी यह रोम टेंपरेचर पर काम कर पाएगा फिर से यहां पर क्या होगा देखें इसको प्रूफ करना पड़ेगा जब तक प्रूफ नहीं होता है तब तक हम इसका कुछ निकाल नहीं सकते हमारे लिए कंसेप्ट था जो इंपोर् स्क्राइब कर दीजिए शेर कर दीजिए और यहां पर इस बैल पर भी क्लिक कर लिजिए नॉटिफिकेशन बैल पर ताकि जब भी यह आए आपको न्यूस पर तो सुबह सुबह सबसे पहले मिल जाए और आप उपनी यूपीसी की जरनी में और जादा अच्छे से आगे ब कर दोस्फेस्ट